Hello everyone, welcome back to Knowledge for Future Study channel. Soil classification system का यूनिफाइड सॉइल क्लासिफिकेशन सिस्टम हम डिस्कस कर रहे थे। कोर्स ग्रेन्ड सॉइल का क्लासिफिकेशन हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हम फाइन ग्रेन्ड सॉइल का क्लासिफिकेशन डिस्कस करेंगे। यदि किसी सॉइल सैंपल का 75 माइक्रोन सीव से 50 परसेंट से ज़्यादा भाग पास हो जाता है, 50 परसेंट से ज़्यादा भाग पास हो रहा है, यानी कि 50 परसेंट से कम क्या होगा, रिटेन्ड होगा। तो 50 परसेंट से कम रिटेन्ड हो रहा है, यानी कि 50 परसेंट से ज़्यादा पास हो रहा है, तो वो सॉइल कैसी होगी, वो सॉइल होगी फाइन ग्रेन्ड सॉइल। ठीक है, अब फाइन ग्रेन्ड सॉइल को आगे हम लिक्विड लिमिट के आधार पर क्लासीफाइड करते हैं। कैसे करते हैं? यदि liquid limit great less than 50 percent है तो वो होगी लो कंप्रेसिबल सॉइल और low plastic soil, low plastic soil. यदि लिक्विड लिमिट ग्रेटर देन 50 परसेंट है तो वो होगी हाई कंप्रेसिबल, हाई कंप्रेसिबल और high plastic soil, high plastic soil. ठीक है, अब जो ये लो प्लास्टिक और high plastic fine grained soil है, इसको हम plasticity chart, चार्ट के आधार पर दो टाइप से दिखाते हैं। ठीक है, तो ये है plasticity chart, जिसमें जो एक्स एक्स एक्सिस है वो लिक्विड लिमिट को दिखाती है और जो बाई एक्सिस है वो दिखाती है प्लास्टिसिटी इंडेक्स को। ठीक है, क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि जो plasticity chart है उस पर एक्स एक्सिस किसको शो करती है, तो वो करती है लिक्विड लिमिट को, और बाई एक्सिस प्लास्टिसिटी इंडेक्स को शो करती है। ठीक है, तो ये आपको दिख रहा है यूनिफाइड सॉइल क्लासिफिकेशन सिस्टम हम डिस्कस कर रहे हैं। अगर लेस देन 50 परसेंट है तो low compressible soil, greater than 50 percent है तो हाई कंप्रेसिबल सॉइल। ठीक है, अब देखो ये जो सी एल है इसको हम कैसे क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं low compressible soil. C H को हम बोलते हैं हाई कंप्रेसिबल सॉइल। ठीक है, सी एच को बोलते हैं हम high compressible soil. M L, M L को बोलते हैं हम लो कंप्रेसिबल सिल्ट। एम किसका डिनोट करता है, सिल्ट को डिनोट करता है। ठीक है, ओ एल का मतलब क्या है, ओ एल का मतलब है organic soil, organic soil, O L का मतलब। ठीक है, C L plus M L, C L क्या है यहाँ पर, लो कंप्रेसिबल क्ले। ठीक है, सी एल है low compressible clay, M L क्या है, low compressible silt, low compressible silt. ठीक है, ये आपको ए लाइन दिख रही होगी यहाँ पर। ए लाइन का क्या फॉर्मूला होता है, ए लाइन का फॉर्मूला होता है point seven three liquid limit minus के ट्वेंटी। ये होता है ए लाइन का फॉर्मूला जो कि पूछा जाता है एग्जाम में, और याद भी रखना है, न्यूमेरिकल भी इससे ही सॉल्व होते हैं। ठीक है, यदि प्लास्टिसिटी इंडेक्स इस ए लाइन से ऊपर है, जो कि ए लाइन आपको दिख रही है, ये ए लाइन है जिसका फॉर्मूला आपको बता दिया मैंने point seven three liquid limit minus के ट्वेंटी। यदि ए लाइन से ऊपर आपका प्लास्टिसिटी इंडेक्स निकल के आ रहा है तो जो सॉइल है वो क्ले की श्रेणी में रखी जाएगी। देखो आपको दिख रहा है इस ए लाइन के ऊपर क्या है, सी एल है, सी एच है, और ए लाइन के नीचे क्या है, एम एच है और एम एल है, ठीक है। यानी कि ए लाइन के ऊपर तो है क्ले और ए लाइन के नीचे क्या है, सिल्ट है। ए लाइन के नीचे सिल्ट है, ठीक है। सिल्ट या फिर ऑर्गेनिक सॉइल, सिल्ट या फिर ऑर्गेनिक सॉइल ए लाइन के नीचे है, ठीक है। यदि फाइन सॉइल का जो प, जो इंडेक्स है वो चार से और सात के बीच में हो, प्लास्टिसिटी इंडेक्स, जो कि ये दिख रहा है आपको छोटा सा, यदि चार से और सात के बीच में प्लास्टिसिटी इंडेक्स हो तो उसको ड्यूल सिंबल के रूप में देखा जाता है, उसको ड्यूल सिंबल के रूप में देखा जाता है। और ड्यूल सिंबल क्या होगा, वो होगा सी एल और एम एल। सी एल है लो कंप्रेसिबल क्ले और एम एल है लो कंप्रेसिबल सिल्ट। तो यदि प्लास्टिसिटी इंडेक्स चार से और सात के बीच में हो, चार से सात के बीच में हो, तो उसको लिखा जाता है सी एल एम एल, यानी कि ड्यूल सिंबल दिया जाता है, ठीक है। तो ये था plasticity chart. ए लाइन का फॉर्मूला जरूर याद रखना है, और अगर क्वेश्चन आपको आए एग्जाम में तो इस ए लाइन से और plasticity chart से आप सॉल्व कर सकते हो। अब इंडियन, एक बार हम इंडियन क्लासिफिकेशन देख लेते हैं। ये तो था unified soil classification. Indian soil classification के आधार पर क्वेश्चन आता है एग्जाम में, ठीक है। अगर आपसे बोल दे कि लिक्विड लिमिट की वैल्यू है चालीस परसेंट, ठीक है, और आपको लिक्विड लिमिट दे दे, प्लास्टिक लिमिट दे दे, आपका प्लास्टिसिटी इंडेक्स निकल के आ जाए कोई, मान लो आपको निकल के आ जाए बीस, ठीक है, और जो आपका ए लाइन है, ए लाइन का प्लास्टिसिटी इंडेक्स निकल के आए अठारह, वो कैसे निकलेगा, पॉइंट तिहत्तर एल एल माइनस बीस से निकलेगा। तो ए लाइन से ज़्यादा है अपना प्लास्टिसिटी इंडेक्स बीस, तो वो ऊपर आ जाएगा, यानी कि ए लाइन के ऊपर वाला पार्ट क्या होता है, क्ले होता है, ए लाइन के ऊपर वाला पार्ट क्ले होता है, ठीक है। और लिक्विड लिमिट क्या है, तीस से पचास के बीच में, यानी कि ये वाला पार्ट है, ठीक है, लिक्विड लिमिट का ये वाला पार्ट है। तो हम इससे और इसके बीच में देखते चलेंगे तो हमारा बीच में क्या आ जाएगा, सी आई आ रहा है, इसलिए जो क्ले होगी, जो सॉइल होगी, वो सी आई से नोट कर देंगे हम। ऐसे हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो यदि लिक्विड लिमिट लेस देन पैंतीस है तो वो हो जाएगी low compressible soil. Low compressible soil को हम सी एल से या फिर एम एल से डिनोट करते हैं, ठीक है। यदि लिक्विड लिमिट पैंतीस से पचास के बीच में है, पैंतीस से पचास के बीच में, तो वो हो जाएगी इंटरमीडिएट। इंडियन में केवल इंटरमीडिएट का फर्क पड़ जाता है, इन पे मीडियम आ जाता है। और यदि लिक्विड लिमिट ग्रेटर देन पचास है तो वो हो जाएगी हाई, हाई कंप्रेसिबल सॉइल, जिसको हम सी एच या फिर एम एच से डिनोट करते हैं। एम आ रहा है तो सिल्ट होगा। एम कब आता है, जब ए लाइन से नीचे हो। ए लाइन से नीचे एम आता है और ए लाइन से ऊपर क्या आता है, क्ले आता है, ठीक है। और ए लाइन से नीचे या तो एम आता है या फिर ऑर्गेनिक भी आता है, ठीक है। तो ये आपको डायग्राम दिख रहा होगा, ये भी plasticity chart है, ये हम इंडियन सॉइल क्लासिफिकेशन सिस्टम में यूज करते हैं, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।